इंग्लैंड ने टॉस जीतकर पहले गेंदबाजी का निश्चय किया है। दोनों हमारे एक्सपर्ट्स उन्होंने यही कहा था कि देखिए गेंदबाजी तो करनी ही है टॉस जीत के।
नमस्कार, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है Lord's में भारत और इंग्लैंड के बीच में इस दूसरे टेस्ट मैच में।
लेग स्टंप पर थी गेंद, इसको खेल दिया है स्विंग के साथ, चौके के लिए जा रही है चौका यहां पर चार रन मिलेंगे। बेकार गेंद थी ये सैम करन की, फुलर गेंद थी लेग स्टंप पर और रोहित ने पूरा फायदा उठाया।
सैम करन नया ओवर लेके आते हुए इस बार निकाला, गैप में निकाला, बहुत खूबसूरत शॉट यहाँ पे रोहित शर्मा का और चार रन मिलेंगे।
और इस बार बिल्कुल स्टंप्स के बीच में गेंद थी ये और गेंद हवा में रही, स्लिप के पास से गई, बाहर भारी किनारा लगा था, गेंद थर्ड मैन की दिशा में चार रन के लिए।
यहाँ पे लगा है एक और चौका, आखिरी गेंद थी इक्कीसवें ओवर की। रोहित शर्मा ने बैट का जो फेस है उसको आखिरी समय पे खोला है, बाहरी किनारा काफी मोटा बाहरी किनारा लगा और थर्ड स्लिप और गली के बीच में से निकल कर गया है चौके के लिए। इस बार पुल शॉट खेला है, यहाँ पे बहुत ही शॉर्ट गेंद थी लेकिन मिडल और लेग की लाइन थी तो रोहित ने बड़े आसानी से उसको पुल कर दिया है और फाइन लेग पे फील्डर मौजूद नहीं है, वो बहुत ज्यादा स्क्वायर है, तो बड़ी आसानी से यहां पर एक और चौका मिलेगा रोहित शर्मा को। ये गेंद मिडल और लेग पर थी, इसको आसानी से खेल दिया है रोहित शर्मा ने मिड विकेट क्षेत्र की तरफ और सारे फैंस खड़े होकर अभिनंदन कर रहे हैं। रोहित शर्मा का 50 पूरा हो गया है और बेहतरीन शॉट इस बार मार्क वुड की जो गेंद थी, छक्का मारा है, इस पर छक्का मारा है।
अगली गेंद पुल किया और गैप में खेला, चार रन और।
बेहतरीन शॉट के साथ आपका स्वागत करते हैं। चौका लगाया है यहां पर रोहित शर्मा ने, बहत्तर पर पहुंच गए हैं और MoeenAli की पहली गेंद पर बहुत लंबा छक्का, KLRahul ने यहां पे शैकल्स तोड़े हैं, आगे बढ़कर आए और उठा के मारा है लॉन्ग ऑफ के ऊपर से, ये छक्का लगेगा यहां पर।
फिर इस बार अच्छी गेंद और यहां पे सफलता मिलती हुई एंडरसन को, बड़ी विकेट मिली है, रोहित शर्मा को जाना होगा। अगली गेंद इस बार बैकफुट पे गए और गैप में खेला, KLRahul ने खूबसूरत शॉट चार रनों के लिए।
बेहतरीन स्ट्रोक, बैकफुट पंच वाकई में मतलब हर एक के बस के नहीं होता है। और इस बार ऑफ स्टंप के बाहर गेंद शानदार ड्राइव किया है उन्होंने और गेंद जा रही है थर्ड मैन दिशा में चार रन के लिए बाउंड्री के बाहर।
इस बार एज लगा और ये दूसरा विकेट गिरा है यहां पर, पुजारा आउट हो गए नौ रन पर, ये दूसरा विकेट गिरा है चार स्लिप के साथ और ये फुलर गेंद इस बार ऑफ स्टंप के बाहर थी, इसको ड्राइव किया है बहुत ही सक्षम तरीके से और चौका मिलेगा आखिरी गेंद पर।
बेहतरीन स्ट्रोक ऑफ स्टंप पर शानदार कवर ड्राइव और जो पहचान है इनफैक्ट KLRahul की भी, जैसे कि विराट की है, और एक शानदार चौका यहां पर मिलता हुआ।
ViratKohli के बल्ले से बेहतरीन शॉट, ऑफ स्टंप के काफी बाहर थी ये शॉट, फुलर गेंद थी, उसको ड्राइव किया है आगे बढ़ के, जो proper ViratKohli cover drive होती है, बेहतरीन शॉट,
ट्रेडमार्क शॉट, बिल्कुल सही कहा आपने, इसी के लिए वो जाने जाते हैं।
स्लैप शॉट मारा है और बहुत ही बेहतरीन प्लेसमेंट, मिड ऑन पे फील्डर मौजूद थे लेकिन वहां पर उनको बीट नहीं कर पाएंगे। यही ViratKohli हमें पसंद है देखना, बेहतरीन शॉट, कलाइयों का इस्तेमाल, स्लैप करके सीधा डाउन the ground, बेहतरीन चौका।
इस बार ड्राइव किया KL Rahul ने बहुत ही खूबसूरत शॉट और गैप में खेला है और एक लंबी चेज पर जीत होगी गेंद की और चार रन मिलते हुए KL Rahul को। राहुल पहुंचे अट्ठानवे पे।
इसी बीच गेंद थोड़ी सी नीचे रही, बैकफुट पर जाकर खेलने की कोशिश की ViratKohli ने, अंदरूनी किनारा लगा, बाउंड्री की तरफ बड़ी तेजी के साथ जा रही है गेंद और ऐसा लगता है कि गेंद रेस जो है वो जीत जाएगी। JoeRoot उसको नहीं पकड़ पाए और इस चौके के साथ बेहतरीन कह सकते हैं, बेहतरीन चौका, हालांकि गेंद ज्यादा अच्छी थी।
बर्ड द क्रीज जाते हुए इस बार कट किया, स्लैश किया और यहां पे चार रन मिलेंगे और यह शतक पूरा होता हुआ KL Rahul का Lord's में शतक लगाया इन्होंने और जो ऑनर्स बोर्ड है उसमें भी नाम आएगा। पर क्या पारी, क्या शानदार पारी यहाँ पे KL Rahul द्वारा। जितने भी दर्शक आए हैं Lord's स्टेडियम में अभिवादन करते हुए और ऐसी पारी बहुत यादगार पारी।
अगली गेंद राहुल को ऑन द अप ड्राइव किया है, बैकवर्ड पॉइंट पे हसीब हमीद है, नहीं रोक पाएंगे। बेहतरीन चौका यहां पर और एक और बाउंड्री यहां पर मिली है भारतीय टीम को। एक और चौका, जो सूरज है वो नहीं डूबा है लेकिन लाइट आ गई और एज और आउट। बहुत बड़ा झटका यहां पर, कोहली आउट हो गए हैं। बेहतरीन गेंदबाजी ओली रॉबिन्सन की, ऑफ स्टंप के बाहर जाती हुई गेंद थी और उसको छूने की कोशिश की और रीमा की प्रेडिक्शन काम नहीं आई है। कोहली 42 रन बनाकर आउट हो गए हैं।
KL Rahul जो हैं वो स्ट्राइक ले रहे हैं, एंडरसन गेंदबाजी करने के लिए आए हैं ऑफ स्टंप के बाहर और बेहतरीन ड्राइव, शानदार ड्राइव, किसी को बहुत ज्यादा मौका मिला नहीं और गेंद बाउंड्री के बाहर एक्स्ट्रा कवर पर चार रन के लिए। और इसी के साथ आज के दिन का खेल यहीं पर समाप्त हुआ।
127 रन पे नाबाद है। कल फिर से फ्रेश वापस आएंगे, उम्मीद करते हैं कि दोहरा शतक लगाएं यहाँ पे KL Rahul. पर भारत आज बहुत खुश होगा जिस प्रकार की स्थिति रही, 276 रन तीन विकेट नुकसान पे। और।